नमस्कार मित्रों मैं हूँ डॉक्टर उमाश्री और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ मित्रों उम्मीद करती हूँ आप प्रसन और स्वस्त होंगे परमात्मा से सदेव ये कामना करती हूँ आपके जीवन में मांगलिकता बनी रहे शुबता बनी रहे आपके बिगड़े वे काम परमात्मा सहज ही बनाए और आप किसी भी प्रकार की परिशानी से उद्वेलित ना हो परिशानी आपके पास फटके तक नहीं यही मेरी शुबकामना आपके लिए हमेशा रहती है और दिवाली की आप लोग जोर शोर से तैयारी कर रहे हैं लेकिन इसमें कुछ छोटी छोटी बाते हैं जो आपको नहीं मालूम होती है और वो बातें जीवन में कई बार धन की इतनी जबरदस्त कमी पैदा कर देती हैं घर में आर्थी का भाव उत्पन हो जाता है तो यह स्तती आपके जीवन में बिल्कुल उत्पन ना हो इससे बचने के लिए मैं आपको कुछ ऐसे उपाई बता रही हूँ जिनको अपना कर आप जीवन में इन संकटों से मुक्त हो सकते हैं तो आईए वीडियो शुरू करते हैं लेकिन एक निवेदन है कि यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है मित्रों तो इसे आप सब्सक्राइब कीजेगा यह है बिल्कुल फ्री होता है इसका कोई भी चार्ज आपको नहीं देना होता है इसके अलावा आप मुझसे जोतिश यह परामर्श भी ले सकते हैं मैं 20 वर्ष से जोतिश कर रही हूँ सिखा रही हूँ कुंडली देख रही हूँ वास्तु देख रही हूँ और रिसर्च का काम ऐसा होता है कि निरंतर चलता रहता है रोज हर दिन हम कुछ न कुछ नया सीखते हैं तो मेरे आई यह जो ग्यान है वो आपके काम हा सके लेकिन यह निशुलत नहीं है यह चार्जेवल है डिस्क्रिप्शन में जाके आप इमेल आईडी चैक कीजिए उसके थुरू आप अपना भविष्य जान सकते हैं कुंडली वगरा हम बना कर डिटेल में उसका स्टडी करके आपको रेमेडीज बताते हैं जिससे कि आप किसी भी प्रकार के संकट से बच सकें कोई भी भटना या कोई भी बुरा वक्त आने से पहले ही आप उसके उपाय कर लें जिससे कि आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं भुगतनी पड़ें आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि किस तरह से आप अपने जीवन में कुछ ऐसे छोटे छोटे उपाय कर रहे हैं जिससे कि धन रद्धी हो सके गरीबी का खात्मा हो सके इसके लिए छोटी सी एक उधारन दे रही हूँ आपको जैसे कि जाडू कहते हैं जाडू में लक्षमी का बास होता है लेकिन यही जाडू यदि गलत तरीके से लगाई जाए तो मेर कि मैंंगेट का द्वार को से देぎ herds कर आफो मेंतल approach चाहिए वही गर्फी इस बात का प्रतिक है कि दर्ड्रता आपके घर के बीतर प्रवेश कि घर का is रही है यह घर का कच्रा हमेशा घर के बाहर निकलना चाहिए यह जाडू ज़रू थे लिए कि जाडू साग्हान को इसके अलावा संध्या समय पर जाड़ू नहीं लगानी चाहिए जाड़ू जाड़ू जाड़ा से जाड़ा चार बज़े से पहले लगा लें दुबारा अगर आप जाड़ू लगाते हैं तो घर में तीन बार से अधिक जाड़ू नहीं लगानी चाहिए हाँ आगर आपका व अभी लागू नहीं होती है, अन्य दिनों की हम बात करते हैं, तो जहां तक हो रात को जाडू नहीं लगानी चाहिए, कई बार लोग लगा लेते हैं, जसके किसी घर में छोटे बच्चे हैं या कुछ गिर गया है, तो उसका तरीका ये है कि आप कोई गीला कपड़ा करके कप लेकिन जाडू नहीं लगानी चाहिए, इसके अलावा जाडू गीली नहीं होनी चाहिए, जाडू से जब आप कच्रा बाहर की तरफ निकालते हैं, तो उस कच्रे को कई बार मैंने देखा है, डस्ट पैन में भर कर बाईयां वापस घर के अंदर ले जाती हैं, कई बार अपने घर के बुझे वए दियों की बत्तियां होती है, या बुझे वए अगर बत्ती होती है, या धूप दीप होती है, वो दूसरों के पार्किंग में घरों में डाल देते हैं, अगर आपके घर में भी आपका पडोसी करता है ऐसा, या कोई और फ्लैट में रहने वाले दूसरे लोग करते हैं, तो आप उस पर पानी डाल दें और पानी डाल कर उसको हटवा दें, जहां तक हो सके अगर आपको ध्यान में आ गई है कि कौन व्यक्ति डाल रहा है, तो उसको मना करें कि वो ऐसा ना करें, दूसरे के घर के बुझे होए दीपकों की बत्ति और जो अब रहते हैं, उस घर में केतु संबंदी प्राबलम्स बहुत आती है, तरह तरह की दिक्कत आती है, व्यक्ति तरक्की नहीं कर पाता है, बहुत दिक्कत आती घर में, इससे बचने के लिए कोनों की रेगुलर विशेश सफाई किया करें, अन्य दिनों की बात कर रही हो, दिवाली पे तो हर कोई करता है, लेकिन उसके अलावा कई बार कोने उपेक्षित रहते हैं, तो घर के कोनों की हमेशा सफाई करें, इसके अलावा गर की जो टूटी फूटी चीज़ें हैं, वो बिलकुल निकाल दें, दिवाली पर ऐसा न सोचें कि इस चीज का फूल दान बन सकता है, इस बोतल का पैन स्टेंड बन सकता है, ये सब नकारत्मक शार्स पैदा करने वाली चीज़ें हैं, जैसे कि इस रश्टी का क्रम है कि जो चीज समाप्त प्राय हो चुकी होती है, उसको निकाला जाता है, उसको रखा नहीं जाता घर के अंदर, तो हर सजीव नि वस्तु की एक निश्चित आयू होती है, उसके बाद वो निश्क्रिय हो जाती है, तो उन चीजों का यूज करना बिलकुल वैसा ही है कि कोई ड़ाड बॉड़ी को घर में रखना, तो ये शब्द हो सकता है, आपको अलग लगे बुरा लगे, उसके लिए शमा चाहूंगी लेकिन यथार्त यही है, कि जब कोई चीज परमात्मा ने नश्ट कर दी है, तो उसको आप जोड तोड़ के घर में रख रहे हो, तो यह बहुत ही नेगेटिव, बहुत ही नेगेटिव प्रक्रिया है, जो की मेरी द्रश्टी में बहुत गलत है, बाकि अगर आपको सही पहेंगी है, उसको फैक डालिए, आप यह सब करके देखना और फिर देखना सम्रदी के, उन्नती के बरकत के, कितने अवसर मौके आपके जिन्गे में आते हैं, तो इस तरह की चीज़ें बिल्कुल भी घर में नहीं रखनी चाहिए, नकार अत्मता पैदा करती हैं, इसके अपनी कोई भी चीज़ पुरानी जब आप किसी को देते हैं, तो उसका औरा कट करके भेजें, कुछ भाईवन पूछते हैं, औरा कट करना क्या होता है, कि हमारे वस्तर हमारी चीज़ों में हमारी आत्मा वास करती है, कुल मिला के सामने भाशा में आपको बोलों तो, तो ह हम अपनी आत्मा को दूसरों को कैसे दे सकते हैं, तो एक छोटा सा कट लगाने से वो से मुक्त हो जाती है चीज़े, और फिर हमारी जो चीज़े हैं, हमारी जो एनर्जी है, वो दूसरे तक नहीं पहुंचती है, हमारी एनर्जी हमारी पास रहती है, क्योंकि हमारी गई दूसरों के पास चली गई तो हमारी अपनी एनर्जी कम हो जाएगी यही कारण है कि इन सब चीजों से बचने के उपाई बताये जाते हैं इसके लवा मेरे अन्य वीडियो भी देखना जिसमें कि मैं इंटिरियर के कुछ ऐसे सुझाब दूँगी जो दिवाली पर यदि आपके भक्ती भावना प्रमúc कहें और भक्ती भावना प्रमूक है तो यह चीज़ए भी बर्क करती हैं लेकिन हर चीज का अपना रोल होता है कि अगर हम सिर्फ यह कल्तना कर लें कि हमारा मूह मिठा हो रहा है तो मिठाई तो हमारे मुँ में नहीं आ जाएगी ना हमको हुँटिय हम कर सकते हैं तो वही चीज़े की जो शम्रद्धी बढ़ाने वाली चीज़े हैं अगर आपने वहां नहीं रखी पूजा में दिवाली की पूजा में तो सम्रद्धी कैसे मिलेगी मालक्ष्मी की प्रिया चीज़ें आपको रखनी होगी और उसके वो जानकरी मैं बहुत शीक अन्य वीडियो में दूगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का मित्रों बहुत बत धन्यवाद